हम लोग solve करने जा रहे हैं 8.17 question यहाँ पर हमें 4 reaction दी हुई है और इन 4 reaction के base पर हमसे question कर रहे हैं कि what influence do you draw behavior of AG plus and CO2 plus from these reaction यहने हम क्या conclusion reaction से निकाल सकते हैं अगर हम पहली वाली reaction देखें तो पहली वाली reaction में क्या हो रहा है यहाँ पर कि यहाँ पर AG क्या है NO3 की उपर एक minus आता है AG की उपर क्या है प्लस 1 यहाँ पर AG क्या है 0 यहाँ पर प्लस 1 से 0 हो रहा है यहाँ और oxidation number decrease हो रही है तो यहाँ पर AG plus 1 का AG 0 में क्या हो रहा है reduction हो रहा है वह यह अगर हम देखें कि यहाँ पर क्या है phosphorus की oxidation number यहां पर अगर हम देखें इस में इस स्पूरी स्पेचिस पर सिंपल से तो लाइन हम कुं कर रहा है जी ंकर रहा है एजी प्लक सब्सक्राइघ तो ह्मारे वर क Vergleich ऑक्सी डाइजांग क्यों कि जो आक्सी डाइजेंफ करते हैं Il ओक्त यॉट अमारे oxidizing agent राइट वहीं अगर हम यह देखें यहाँ देखें SO4 के उपर क्याते हैं 2- SO4 के उपर क्याएंगे 2+, 2 से copper के कितनी होगे 0 plus 2 से 0 होगे यानि इसका क्या हो रहा है reduction हो रहा है oxidation number जब decrease करती ही तो क्या होता है reduction होता है राइट तो यहाँ पर हो गया reduction हो गया वहीं अगर हम इसमें देखें इसमें क्या हो गया addition of O 2 होते हैं यहाँ पर 4 हो गया addition of O हो रहा है तो addition of O क्या होता है यानि oxygen क्या होता है oxidation होता है तो यहाँ पर क्या हो रहा है oxidation or ice species का राइट यानि यहां पर oxidation कौन कर रहा है Cu plus 2 यानि यह कैसे work करेगा यह work करेगा as a oxidizing agent oxidizing agent के रूप में वहीं अगर हम नीचे वाली reaction अपनी देखें यह थी C वाली reaction देखें C वाली reaction देखें इस reaction में क्या हो रहा है कि यहां पर NH3 की कितने होती 0 2 into 0 0 हो जाएगी AG की oxidation number कितने होजाएगी X mutu 2 into 0 0 हो जाएगी पुरी के ओपर charge कितना है Plus 1 तो AG की oxidation number कितने है Plus 1 यानि यहां Plus 1 से क्या हो रहा है AG Zero में जा रहा है यहां पर अभी भी क्या हो रहा है Reduction हो रहा है क्यूंकि oxidation number क्या हो रही है डिक्रीज हो रही है वहीं अगर हम देखे हैं C6H5CHO था COO बन गया ठीक है यानि एडिशन आफ ओ हो गया तो इस इस्पीसीज का क्या हो गया ऑक्सीडेशन हो गया देन अगर हम यह वाली रेक्शन देखें तो इसमें क्या हो रहा है C6H5CHO था और C6H5CH Cu2 प्लस से क्या हो गया पहले तो C2 plus का C2 plus में होता हूँ यह ऑक्सीडेशन इसका होना चाहिए था लेकिन यहां पर रेक्शन क्या होई नहीं हो यानि no changes observed यानि पहली रेक्शन में और दूसरी रेक्शन में दोनों AG plus 1 और C2 plus दोनों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में वर्क कर रहे थे लेकिन जो एजेंट के रूप में वर्क नहीं कर रहा है यानि AG plus ने बेंजल डियाइट CCS5 से क्या था बेंजल डियाइट को बेंजोएट में तो कर दिया ऑक्सीडाइजड लेकिन Cu2 plus बेंजल डियाइट को ऑक्सीडेशन नहीं कर पाया यानि इससे हम conclusion निकाल सकते हैं कि AG plus जो है is a strong oxidizing agent क्या है यह strong oxidizing agent है in compare to in compare to Cu plus 2 ठीक है यह था solution आए हो आप उस्वाण में आए हो थेंक्यू